जय हिंद दोस्तों। तो आज फाइनली हम strength of material के कुछ स्पेशल पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं जो एग्ज़ाम में बार बार रिपीट होते हैं या कहीं ना कहीं interview में फेस करे जाते हैं। आप लोग के यार इतने सारे कमेंट आ रहे थे, सर आपने हर सब्जेक्ट के स्पेशल पॉइंट्स हमको दिए हैं और वो काफ़ी बेनिफिशियल हैं और हमको काफ़ी यूज़फुल भी लगते हैं और यूज़ भी होते हैं। कई बार वो एग्ज़ाम में भी रिपीट होते हैं तो interview में भी कहीं ना कहीं फेस हो जाते हैं। तो ऐसे ही कुछ स्पेशल पॉइंट्स आप लोग के लिए लेकर के आया हूँ strength of material से। कुछ लोग इस सब्जेक्ट को मोस बोलते हैं, मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड भी बोलते हैं और कुछ लोग इसको सोम भी बोलते हैं, strength of material भी बोलते हैं। तो अपने आप में एक बेस सब्जेक्ट माना जाता है हर एक इंजीनियरिंग सब्जेक्ट के तौर पर अगर देखा जाए, हर सब्जेक्ट में इसका कहीं ना कहीं यूज होता है। तो उसी से रिलेटेड कुछ आप लोग के लिए स्पेशल पॉइंट्स निकाले गए हैं जो कि one of the most important points हैं, एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और साथ में interview के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो चलिए डिस्कस करेंगे वन बाई वन सभी पॉइंट्स। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ यार लाइक कर देना और साथ में अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर देना। चलिए सबसे पहला पॉइंट देख लेते हैं हम। देखिए सबसे पहला पॉइंट है, the portion of beam in which shear force is constant is known as shear span. देखिए क्वेश्चन हमसे interview में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि शियर स्पेन क्या होता है। तो हमको सिंपल बताना होता है कि बीम का वो पोर्शन जहाँ पर शियर फोर्स हमारा कैसा रहे, कांस्टेंट रहे, उसको हम क्या बोलेंगे, शियर स्पेन बोलेंगे। देखिए मैं डिटेल में तो नहीं जाऊँगा क्योंकि बस स्पेशल पॉइंट डिस्कस कर रहा हूँ। अगर आप लोग को डिटेल्स पढ़नी है तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा जिसमें आप लोग को सारे कॉन्सेप्ट भी क्लियर करा दूंगा। यहाँ पे सिर्फ मैंने स्पेशल पॉइंट्स निकाले हैं तो सिर्फ हम उन्हीं पर ही फोकस करेंगे। तो याद रखेंगे शियर स्पेन हमारा क्या होता है, जहाँ पर हमारा शियर फोर्स क्या होता है, कांस्टेंट होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, शियर स्पेन बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है हमारा, सेकंड हम डिस्कस कर लेते हैं। Stress in internal, stress is the internal property while pressure is the external property. ये क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए strength of material, जैसे कि सब्जेक्ट के नाम में ही आ रहा है मटेरियल, तो मटेरियल की जो इंटरनल प्रॉपर्टी होती है, जो रजिस्टिंग प्रॉपर्टी होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, स्ट्रेस बोलते हैं। और जो एक्सटर्नल प्रॉपर्टी होती है उसको हम क्या बोलते हैं, प्रेशर बोलते हैं। तो हमको पता होना चाहिए स्ट्रेस जो होता है वो इंटरनल प्रॉपर्टी होता है और प्रेशर जो होता है वो एक्सटर्नल प्रॉपर्टी होता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। पॉइंट नंबर थर्ड हमारा आ जाता है, if a bar और body is free to move then no stress will be induce. अगर मान लीजिए कोई भी बार है, ठीक है, या फिर कोई भी बॉडी है, सपोज ये कोई बॉडी है, ठीक है, ये कोई बॉडी ले लीजिए, थ्री डी कोई बॉडी ले लेते हैं। अगर ये बॉडी एक्सपेंड होने के लिए फ्री है, या फिर कोई बार ले लीजिए, अगर मान लीजिए ये कोई बार है और ये बार जो है आप लोग की वो एक्सपेंड होने के लिए फ्री है। अगर आप इधर से इस पर फोर्स लगा रहे हो और ये इजीली एक्सपेंड हो जा रही है, या ये कोई भी बॉडी है फोर्स लगाने पे इजीली एक्सपेंड हो जा रही है, तो इसमें कोई भी स्ट्रेस आपकी नहीं आएंगी अगर वहाँ पे कोई भी रेजिस्टेंस नहीं है। यानी कि इसका मतलब ये है कि स्ट्रेस तभी इंड्यूस्ड होंगी हमारी जब कोई ना कोई हमको रेजिस्टेंस ऑफर होगा, ठीक है, तभी हमारे पास क्या होंगी, स्ट्रेस इंड्यूस्ड होती हैं। तो याद रखेंगे अगर कोई भी बॉडी मूव करने के लिए फ्री है तो उसमें कोई भी स्ट्रेस हमारी इंड्यूस्ड नहीं होती है। नेक्स्ट बात करेंगे, only six stress components are required to define condition of stress at a point. किसी भी बॉडी में एक पर्टिकुलर पॉइंट पर अगर हमको डिफाइन करना है स्ट्रेस की क्या कंडीशन है, कैसी स्ट्रेस है, तो उसके लिए हमको सिक्स स्ट्रेस की ज़रूरत पड़ती है, सिक्स कंपोनेंट ऑफ स्ट्रेस की ज़रूरत पड़ती है। ये क्वेश्चन डायरेक्ट हमारा जेई एग्जाम में पूछा जा चुका है कि कितने स्ट्रेस कंपोनेंट की रिक्वायरमेंट होती है अगर हमको स्ट्रेस को डिफाइन करना है, उसकी कंडीशंस को डिफाइन करना है, तो वहाँ पे हमें सिक्स स्ट्रेस की रिक्वायरमेंट होती है। ये पॉइंट आप लोग डायरेक्ट याद रखेंगे। देखिए इसकी जो पीडीएफ है उसके लिए आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो हमारा टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल की लिंक आप लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से जाकर के आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। वहाँ पे और भी बहुत सारी पीडीएफ पड़ी हुई हैं और ये पीडीएफ भी आप लोग को मैं वहीं पे अवेलेबल करा दूंगा। ये पीडीएफ आप लोगों को ग्रुप में डाल दूंगा, वहाँ से आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है। ये वीडियो अपलोड होने के लगभग टेन आवर बाद वहाँ पर आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, for brittle material F O S factor of safety is applied under the ultimate stress. ये one of the most important question है इंटरव्यूअर का। वो आप लोगों से क्वेश्चन पूछता है कि ब्रिटल मटेरियल के लिए और आप लोग का एक यहाँ पे भी ब्रिटल मटेरियल के लिए फैक्टर ऑफ सेफ्टी अप्लाइड नहीं, देखिए एक जो है आप लोग का ब्रिटल मटेरियल के लिए और एक आप लोग का डक्टाइल मटेरियल के लिए। मैं बता देता हूँ, ये आप लोग का क्या है ब्रिटल मटेरियल और ये आप लोग का क्या है डक्टाइल मटेरियल। ये क्वेश्चन बाई मिस्टेक गलत प्रिंट हो गया है, मैं इसको सही करा देता हूँ। ये जो ब्रिटल ना होकर के ये आप लोग का डक्टाइल है, ये किसके लिए है, डक्टाइल मटेरियल्स के लिए है, डक्टाइल मटेरियल्स के लिए। और ये वाला पॉइंट जो है ब्रिटल के लिए, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि अगर ब्रिटल मटेरियल के लिए है तो हम जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी अप्लाई करते हैं वो कब अप्लाई करते हैं, तो अंडर अल्टीमेट स्ट्रेस हम उसको अप्लाई करते हैं। ये हमसे पूछा जाता है, उसको अंडर अल्टीमेट स्ट्रेस अप्लाई करते हैं। और जो डक्टाइल मटेरियल है, डक्टाइल मटेरियल जो हम डक्टाइल मटेरियल के लिए जो एफ ओ एस है, फैक्टर ऑफ सेफ्टी है, उसको हम अंडर यील्ड स्ट्रेस अप्लाई करते हैं। कहाँ पर अप्लाई करते हैं, अंडर यील्ड स्ट्रेस अप्लाई करते हैं या फिर यील्ड स्ट्रेस पे ही अप्लाई करते हैं। तो पीडीएफ में क्या करूँगा मैं, इसको करेक्ट करके आप लोग को अवेलेबल करा दूंगा कि जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी होता है डक्टाइल मटेरियल के लिए वो यील्ड स्ट्रेस पे अप्लाई होता है, और जो ब्रिटल मटेरियल के लिए जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी अप्लाई होता है वो अल्टीमेट स्ट्रेस पर होता है। तो ये मैं आप लोग को पीडीएफ में करेक्ट करके वहाँ पे अवेलेबल करा दूंगा।
नेक्स्ट पॉइंट आता है in aircraft design M O S mechanics of solid is considered. देखिए जो मैकेनिकल वाले हैं, जो मैकेनिकल वाले उन पे भी सोम सब्जेक्ट होता है, या हम ये कह सकते हैं मोस्ट सब्जेक्ट होता है। तो देखिए मोस्ट जो यूज होता है सब्जेक्ट आप लोग का, अगर एयरक्राफ्ट को डिज़ाइन करना है तो एयरक्राफ्ट को डिज़ाइन करने में भी आप लोग का मोस्ट सब्जेक्ट जो है इसका यूज़ होता है। तो इस चीज़ को याद रखेंगे, one of the most important subject आप लोग का माना जाता है, बेस सब्जेक्ट भी माना जाता है सिविल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग का। Ductile material at normal temperature may become brittle. देखिए अगर डक्टाइल मटेरियल है तो डक्टाइल मटेरियल क्या होता है हमारा, नॉर्मल टेम्परेचर पर, जो नॉर्मल टेम्परेचर ये कह सकते हैं वेरी लो टेम्परेचर पर, वेरी लो टेम्परेचर पर हमारा कैसा बिहेव करता है, एक ब्रिटल मटेरियल की तरह बिहेव करता है। और वहीं पर जो एक ब्रिटल मटेरियल होता है वो लो टेम्परेचर पर जो बिहेव करता है वो एक डक्टाइल मटेरियल की तरह बिहेव करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है पॉइंट कि अगर डक्टाइल मटेरियल है और उसका टेम्परेचर interview में डायरेक्ट पूछा जाता है कि आपको कोई डक्टाइल मटेरियल दे दिया गया और उसका टेम्परेचर हमने बहुत लो कर दिया, तो हमको ये बताइए कि वो मटेरियल का बिहेवियर कैसा हो जाएगा, तो वो ब्रिटल मटेरियल की तरह हो जाएगा। वहीं पर बात करें एक ब्रिटल मटेरियल है उसका लो टेम्परेचर कर दिया तो वो किसकी तरह बिहेव करेगा, तो वो डक्टाइल मटेरियल की तरह बिहेव करेगा। तो ये क्वेश्चन हमसे पूछा जाता है, इसलिए मैंने इसमें इंक्लूड किया है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन ये बहुत पूछा जाता है कि जो राउट आयरन होता है, जिसको हम प्योरेस्ट फॉर्म भी बोलते हैं, याद रखेंगे इसको, प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ आयरन। तो प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ आयरन कौन सा होता है, राउट आयरन। तो ये जो राउट आयरन होता है इसमें कार्बन का जो परसेंटेज होता है वो कितना होता है, तो कार्बन का परसेंटेज आप लोग का वो लेस देन 0.1% होता है। वहीं पे स्टील में बात करें तो स्टील में जो कार्बन का परसेंटेज है वो zero point one, zero point one zero से लेकर के जीरो पॉइंट टू फाइव, ये जीरो पॉइंट वन जीरो परसेंट से लेकर के जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट तक होता है। वहीं पर बात करें हाई कार्बन स्टील में, तो इसमें जो आप लोगों का कार्बन परसेंटेज होता है वो जीरो पॉइंट फाइव फाइव परसेंट से लेकर के जीरो पॉइंट नाइन फाइव परसेंट तक होता है। और जो आप लोगों का कास्ट आयरन होता है उसमें जो कार्बन परसेंटेज होता है वो टू परसेंट से लेकर के फोर परसेंट तक आप लोग का होता है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है with increase in carbon content in steel. देखिए जो स्टील था अभी आप लोग का, इसमें कार्बन कंटेंट कितना था, zero point zero point one zero से लेकर के जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट तक था। तो अगर आप इस स्टील में इस कार्बन परसेंटेज को बढ़ा दो, ये नॉर्मल वाला था इससे बढ़ा दो, तो इसकी वजह से क्या होता है, जो टफनेस ऑफ स्टील है वो क्या हो जाती है, डिक्रीज़ हो जाती है। जो टफनेस होती है स्टील की वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो डायरेक्ट हमसे वो क्वेश्चन पूछेगा कि आपके पास स्टील है, तो वो पूछ लेगा कि स्टील में बताइए कार्बन परसेंटेज कितना होता है, तो आप सिंपल बताओगे जीरो पॉइंट वन परसेंट से लेकर के जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट तक होता है। अब वो क्वेश्चन फिर से पूछेगा अगर हम उसकी जो कार्बन परसेंटेज है उसको अगर हम इंक्रीज कर दें तो उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, कार्बन परसेंटेज को डिक्रीज़ कर दें तो उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो हमें सभी क्वेश्चन के लिए पहले से ही प्रिपेयर होना पड़ेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाते हैं।
With increase in carbon content in steel toughness of steel is decrease, ये तो हो गया हमारा। नेक्स्ट आता है stretching of material in one direction will lead to increase in volume. देखिए अगर कोई भी मटेरियल है, सपोज ये कोई भी हमारे पास एक रोड है, ये हम ले लेते हैं और इसको हम क्या करें, स्ट्रेच करें, ठीक है, इसको हम क्या करें, स्ट्रेच करें। तो जब भी आप इसको स्ट्रेचिंग करोगे तो इसकी वजह से क्या होता है, इसका वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है, ये याद रखेंगे। लेकिन वन डायरेक्शन में स्ट्रेचिंग होनी चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। स्ट्रेचिंग केवल और केवल किस में होनी चाहिए, वन डायरेक्शन में। बाकी की जो वाई और जेड डायरेक्शन में उसमें हमें क्या करना पड़ेगा, फिक्स करना पड़ेगा, तो हमारा उसमें क्या होगा, वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सभी पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करें during plastic deformation, during plastic deformation ऐसे नहीं, volume of a specimen remain constant. During plastic deformation किसी भी बॉडी का होगा, किसी भी बॉडी का वॉल्यूम जो होता है, स्पेसिमेन, ये स्पेसिमेन है, स्पेसिमेन जो होगा उसका वॉल्यूम क्या रहेगा, रिमेन कांस्टेंट रहता है। देखिए हमारे पास क्या होता है, इलास्टिक और प्लास्टिक, इलास्टिक और प्लास्टिक दो तरीके के डिफॉर्मेशन होते हैं। इसको पीडीएफ में करेक्ट कर दूंगा मैं, परेशान मत हो। इलास्टिक और प्लास्टिक दो तरीके के डिफॉर्मेशन होते हैं। अगर मान लीजिए कि ये बॉडी है, आपने इस पर लोड लगाया, लोड लगाने के बाद लोड रिमूव कर दिया, तो ये अपनी ओरिजिनल शेप में आई है तो इलास्टिक डिफॉर्मेशन है। और अगर ओरिजिनल शेप में नहीं आया, उसमें कुछ ना कुछ डिफॉर्मेशन रह गया, तो वो आप लोग का कौन सा हो जाता है, प्लास्टिक डिफॉर्मेशन। तो जो प्लास्टिक डिफॉर्मेशन होता है, सही है, इसको अगर हम देखें ड्यूरिंग प्लास्टिक डिफॉर्मेशन किसी भी बॉडी का जो वॉल्यूम रहता है वो क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, उसके वॉल्यूम में कोई भी चेंजेस नहीं होते जब प्लास्टिक डिफॉर्मेशन की बात हो रही हो। तो इस चीज़ को याद रखेंगे, वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा भले ही आप प्लास्टिक डिफॉर्मेशन क्यों ना कर रहे हो। इसको मैं कराता हूँ। नेक्स्ट आता है अ कंटिन्यूस बीम मे और may not be an overhanging beam. तो ये क्वेश्चन हमसे पूछ लिया जाता है कि एक बात बताइए, कंटिन्यूस बीम है, ये कोई कंटिन्यूस बीम है, क्या ये कंटिन्यूस बीम ज़रूरी है कि ओवरहैंगिंग होगा? ऐसा कोई ज़रूरी नहीं। अच्छा, ओवरहैंगिंग हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो दोनों केस हैं, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। जो कंटिन्यूस बीम है वो ओवरहैंगिंग हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। तो ओवरहैंगिंग बीम जिसके पोर्शन है कुछ आउटर में निकला हुआ है और कोई सपोर्ट उस पर नहीं है, उसको हम ओवरहैंगिंग बीम, बीम बोल देते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, the point at which bending moment change its sign is known as point of contraflexure. देखिए हम क्या करते हैं, एस एफ डी और बी एम डी बनाते हैं।
एसएफडी और बीएमडी बनाते हैं, जहाँ पर हम मोमेंट का और शियर फोर्स का डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं कि बीम पर कहाँ पर कितना शियर फोर्स आ रहा है, कहाँ पर कितना बेंडिंग मोमेंट आ रहा है, तो हम उसको क्या करते हैं, ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर देते हैं, जिसको हम शियर फोर्स डायग्राम और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बोल देते हैं। तो उसमें क्या होता है कि जो हमारा बेंडिंग मोमेंट है, अगर वो किसी पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट क्या कर रहा है, अपना साइन चेंज कर रहा है, तो जिस पॉइंट पर भी बेंडिंग मोमेंट अपना साइन चेंज करेगा, जैसे ये मान लीजिए कि आपने बीएमडी बनाया सपोज, तो इस पॉइंट पर आकर के अगर आपका बीएमडी क्या कर रहा है, साइन चेंज कर रहा है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, कॉन्ट्रा फ्लेक्चर, जहाँ पर वो आपका पॉजिटिव टू निगेटिव हो रहा हो या निगेटिव टू पॉजिटिव हो रहा हो। नेक्स्ट पॉइंट है the point where deflected shape of beam change its curvature. अगर कोई डिफ्लेक्टेड शेप है और वो अपनी कर्वेचर चेंज कर रही है तो कॉनकेव होगी या कॉन्वेक्स होगी, कॉनकेव होगी तो कॉन्वेक्स में, कॉन्वेक्स है तो कॉनकेव में, तो उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। उसको हम क्या बोलते हैं, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। इससे रिलेटेड ये पॉइंट दो याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत, अगर मैं इसको बोलूँ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये दोनों। At higher bending moment, at hinge, sorry at hinge है ये, एट हिंज बेंडिंग मोमेंट क्या होगा, जीरो होगा, याद रखेंगे। एट हिंज बेंडिंग मोमेंट क्या होगा, जीरो होगा। एट पॉइंट ऑफ सिमेट्री, अगर हम पॉइंट ऑफ सिमेट्री की बात करें तो शियर फोर्स जीरो होगा। क्वेश्चन हमसे पूछा जाता है कि जब S F D B M D बनाते हैं तो हिंज पर बेंडिंग मोमेंट जीरो होता है और सिमेट्री वाली कंडीशन अगर आ जाए तो शियर फोर्स क्या होता है, जीरो होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दोनों पॉइंट आप लोगों को याद रखने हैं, ठीक है। जो भी इसमें करेक्शन होना है वो मैं करेक्ट करा करके आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा। तो देखिए यार, वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो इसलिए हम पॉइंट इतने ही रखते हैं। अगर आप लोग का अच्छा रेस्पॉन्स रहा तो मैं और आगे के भी इसके पॉइंट आप लोग के साथ डिस्कस कर दूंगा। तो आप लोग की कमेंट के ऊपर डिपेंड करता है यार, आप कमेंट कीजिए, उससे मुझे मोटिवेशन मिलता है कि कहीं ना कहीं मैं जो कंटेंट आपको दे रहा हूँ वो आपके यूज़फुल है, आपके लिए यूज़फुल है वो, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए thanks guys for watching this video. Please like करके और कमेंट करके ज़रूर बताना यार, और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लो, और बहुत सारा कंटेंट चैनल पे पड़ा हुआ है जो आपके लिए कहीं ना कहीं यूज़फुल होगा, तो वो भी आप सब देख सकते हो। तो thank you so much for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।